रास्ते पर गति की सीमा है तो परीक्षा में समय की सीमा है, परंतु हमारे सोच की कोई सीमा नहीं है, इसलिए हमेशा अच्छा सोचें और अच्छा पाएं। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल अप्रैल 2023 के इस विशेष एपिसोड में। ये एपिसोड मकर राशि के लिए है और ये राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। हर मासिक राशिफल के विशेष एपिसोड में उस माह में होने वाले ग्रह राशि परिवर्तन के साथ साथ बहुत सारे सेक्टर्स पर विश्लेषण करते हैं और इस बार भी वैसा ही करेंगे। इस विशेष एपिसोड में सबसे पहले आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट, फिर आपके परिवार का सुख, शिक्षा और संतान का सुख, आपका स्वास्थ्य और आपके शत्रु, आपका गृह सुख, दाम्पत्य सुख और साथ ही साथ उन लोगों के बारे में भी बात करेंगे जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप है या वो लोग जो रिलेशनशिप में है। और फिर विस्तार से बात करेंगे, विस्तार से मैं आपको बतलाऊंगा आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस के बारे में और अंत में मैं आपको बतलाऊंगा इस राशिफल के वो उपाय जिससे इस राशिफल को अपने लिए अनुकूल बनाया जा सकता है, लाभदायक बनाया जा सकता है या जो नुकसान होने वाला है उससे सावधान रहा जा सकता है। तो आइए अब आरंभ करते हैं आप मकर राशि के लिए मासिक राशिफल अप्रैल 2023 और सबसे पहले बतला रहा हूँ आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक इनकम का गेन का प्रश्न है, राशि से इलेवंथ हाउस से लाभ भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। आपकी राशि से लाभ भाव के अधिपति है मंगल, जो कि राशि से सिक्स्थ हाउस में विराजमान है, रोग भाव में विराजमान है और मंगल को यहाँ पर शुभ माना गया है। लाभ भाव पर बृहस्पति की, लाभ भाव पर शनि की और 6 अप्रैल से शुक्र की दृष्टि भी होगी। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो लोग भी टेक्निकल काम करते हैं उन लोगों को सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा। जो लोग इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं उन लोगों के लिए बहुत अच्छी स्थिति है और जो लोग भी प्रॉपर्टी मार्केट का काम करते हैं, रियल एस्टेट का मार्केट का काम करते हैं या रियल एस्टेट से संबंधित काम करते हैं, उन लोगों के लिए बहुत सुखद स्थिति, बहुत उनको फ़ायदा कमाने के, लाभ कमाने के मौके मिलेंगे। और साथ ही साथ आप में से वो लोग जो फाइनेंस से संबंधित कामकाज करते हैं, एजुकेशन सेक्टर में आपके लिए भी बहुत ज़्यादा सुखद स्थितियां हैं। तो हम सिलसिलेवार अगर बात करें तो सबसे पहले जो लोग जॉब करते हैं उन लोगों के लिए बहुत कॉन्फिडेंस वाली स्थिति है। आप यहाँ पर फायदे में रहने वाले हैं। अप्रैल माह में यदि इंक्रीमेंट होते हैं तो आपका इंक्रीमेंट होना लगभग तय है। शनि की साढ़े सात का लास्ट फेज चल रहा है, उसके बावजूद भी मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपके लिए स्थितियाँ अच्छी है, क्योंकि आपकी राशि के मालिक भी शनि है और सेकंड हाउस धन और संपत्ति के मालिक भी शनि है, जहाँ पर कि वो मूल त्रिकोण राशि में है। तो ऐसी स्थिति में आप जॉब को स्विच करना चाहते हैं, ठीक, तो मैं आपको बोलूँगा यहाँ पर थोड़ा सा रुकना चाहिए।
अगर आप इस जॉब में रहेंगे तो यहाँ पर आपको स्टेबिलिटी मिलने वाली है, अप्रिसिएशन मिलने वाला है, इंक्रीमेंट मिलने वाला है। और जो लोग भी लंबे समय से प्रमोशन को तरस रहे थे, 2023 में अप्रैल माह में, मई माह में आपका प्रमोशन होने वाला है। इसके लिए आपको रेडी रहना चाहिए। जो लोग प्रोफेशनल्स हैं, चाहे फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स हैं और चाहे टेक्निकल प्रोफेशनल्स हैं, आप चाहे लाइजनिंग का काम करते हैं और चाहे आप फिल्म लाइन और या टीवी से संबंधित कोई भी कोई एक्सपर्ट है या टेक्नीशियंस हैं या प्रोफेशनल्स हैं, आपके लिए भी बहुत शानदार स्थितियां हैं। यहाँ पर आपको नेम फेम मिलेगा, एप्रिसिएशन मिलेगा, लाभ कमाने के मौके मिलेंगे। तो साथ साथ में जो आपके ड्यूज़ हैं वो भी आपको मिलने के योग हैं। तो आप में से जो लोग बिजनेस करते हैं उन लोगों में सबसे पहले लैंड और बिल्डिंग, बिल्डिंग मटेरियल या कंस्ट्रक्शन का जो लोग ठेकेदार हैं या मटेरियल सप्लायर हैं, जो लकड़ी का काम करते हैं, प्लाईवुड से संबंधित काम करते हैं, इमारत में मतलब इमारती लकड़ी का काम करते हैं, उनकी बात कर सकते हैं, फर्नीचर का काम करते हैं, उनकी बात कर सकते हैं। आपके लिए स्थितियां बहुत सुखद है। आपको यहाँ पर बड़ी डील या आपको गेन मिलने वाला है, आपको आपका काम देख करके और कई काम मिलने के योग हैं। तो जो लोग होटल रेस्टोरेंट का, माइनिंग का काम करते हैं या इलेक्ट्रिकल गुड्स का काम करते हैं, ये सभी बिल्डिंग से ही संबंधित काम काज है, उसमें भी आपके लिए स्थितियां बहुत सुखद है, फायदेमंद स्थिति है। जो लोग फाइनेंस, फाइनेंशियल ब्रोकरेज या एजुकेशन सेक्टर में हैं, रियल एस्टेट का काम काज करते हैं और या फिर वो लोग गिरवी का काम करते हैं, रुपया पैसा उधार देने का काम काज करते हैं, लाइजनिंग का काम काज करते हैं या स्कूल कॉलेज का काम काज करते हैं, अपनी ऑनलाइन क्लासेस चलाते हैं, एजुकेशन से संबंधित कोई भी ढंग से जुड़े हुए हैं, आपके लिए भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ़ायदे के सौदे मिलेंगे या आपको बहुत अच्छी जॉब ऑफर हो सकती है। आपका अपना कैरियर पॉइंट है या आपकी अपनी कोचिंग इंस्टीट्यूट है, उसमें भी अब स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ सकती है और आने वाले समय में बहुत ज़्यादा बेटरमेंट आ सकता है। आप एक की जगह दो के बारे में सोच सकते हैं या शिफ्ट के बारे में सोच सकते हैं। जो लोग भी बेकरी कन्फेशनरी का काम करते हैं उनके लिए स्थितियाँ बहुत बेटर है। तो साथ ही साथ जो लोग मेडिकल या नॉन मेडिकल से संबंधित भी कोई काम काज करते हैं, अपना हॉस्पिटल चलाते हैं, क्लिनिक चलाते हैं या कहीं ना कहीं शिफ्ट में ही अपनी जो अपनी सर्विसेज देने का काम करते हैं, उनके लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा गेन वाली स्थितियाँ हैं। Metal, medicine, chemical, petroleum product या automobile sector, service providing sector, any type of manufacturing, जो agency business, commission and brokerage, उन क्षेत्रों में काम करने वाले लोग हैं, उनके लिए भी यहाँ पर बहुत शानदार स्थिति है। उससे भी शानदार स्थिति है 6 अप्रैल 2023 से, जब शुक्र भी लाभ भाव पर दृष्टिपात करेंगे, क्योंकि शुक्र आपकी कुंडली के की प्लेनेट है, आपकी राशि कुंडली के, तो शुक्र जो ही राशि से लाभ भाव पर दृष्टिपात करेंगे, आपको fashion, cosmetic, readymade garment, event entertainment, media और या फिर इस समय शादियों का सीजन है, फ्लावर्स का काम करने वाले, टेंट हाउस का काम करने वाले, ड्रेस डिजाइनिंग का काम करने वाले, कैटरिंग का काम करने वाले, मिठाई का काम करने वाले या कोई भी ढंग से इवेंट एंटरटेनमेंट का काम करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छे वॉल्यूम में कामकाज मिलेगा और बहुत शानदार ढंग से उनको गेन कमाने का, लाभ कमाने का मौका मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में मैक्सिमम यहाँ पर स्थितियाँ आपके पक्ष में, इसलिए आपको जम करके कामकाज करना चाहिए। आइए अब बात करें आपके इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट पर विचार किया जाता है और इस भाव में शनि विराजमान है और शनि के बारे में यह कहा जाता है हमेशा, एक सिद्धांत है सामान्य सा, कि जिस भाव में शनि होते हैं उस भाव का भला करते हैं, उस भाव का हमेशा फायदा देते हैं। तो ऐसी स्थिति में सेकंड हाउस धन और संपत्ति का है, तो धन और संपत्ति से संबंधित जो भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उसमें स्थितियाँ आपकी बेटर है। जो लोग कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो स्टील पर, वो कोई ना कोई ऐसे स्टील पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, सीमेंट उद्योग पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जो लोग कोई स्क्रिप्ट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो कंसल्टेंसी कंपनियों पर, metal, medicine, chemical, automobile sector की कंपनियां या जो कंसल्टेंसी की कंपनियां, आईटी सेक्टर की कंपनियां, सर्विस प्रोवाइडिंग सेक्टर की कंपनियां, उन स्क्रिप्ट में इन्वेस्टमेंट करके फ़ायदा कमा सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए फ़ायदे का सौदा होगा, लेकिन शनि की साढ़े साती है तो ऐसी स्थिति में रिस्क में नहीं जाना है। लेकिन जो लोग कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं उन लोगों को जो मैंने स्क्रिप्ट बताई है उसमें इन्वेस्टमेंट करना लाभदायक रहेगा। आइए अब बात करें आपके पारिवारिक सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। राशि से फोर्थ हाउस पर शनि की नीच दृष्टि है, नेगेटिव दृष्टि है। राशि से फोर्थ हाउस में राहु विराजमान है और जहां पर राहु विराजमान है वो हमेशा विच्छेदात्मक स्थितियों का निर्माण करता है। अतः जो लोग ज्वाइन होते हैं उनको अलग करने का काम हमेशा राहु, शनि या पापी ग्रह करते हैं। तो यहाँ पर राहु दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा कराएगा। पारिवारिक लोगों के बीच में जो गलतफहमियाँ होती है वो गलतफहमियाँ पैदा होंगी। शनि भी अपना काम करेगा। शनि की साढ़े साती जब होती है तो व्यक्ति को सबसे ज़्यादा अपमानित होना पड़ता है। उसने जो कुछ भी अपने हाथों से कमाया हुआ है उसी से उसको महरूम किया जाता है, साइड लाइन किया जाता है। वो चाहे कितना भी अच्छा हो अपने परिवार के लिए, उसके बावजूद भी उसे ही परिवार वालों का विरोध देखना पड़ता है। ये सब कुछ आपको भी देखना पड़ सकता है। अप्रैल 2023 में बुध और राहु जब साथ में हो जाएंगे 6 अप्रैल को, जो ही शुक्र आगे चले जाएंगे, सूर्य फोर्टीन को आएंगे, उससे पहले बुध और राहु एक साथ में होंगे। और बुध और राहु जब भी एक साथ में होंगे, जब होते हैं तो उस योग को जड़ योग कहा जाता है। बुद्धि काम नहीं करती है, लोग आपको इन्फ्लुएंस करेंगे, लोग आपको सिखाएंगे और वैसा ही आप चाबी वाला गुड्डा जैसा व्यवहार करता है वैसा व्यवहार कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको परिवार वालों का विद्रोह का सामना करना पड़ सकता है, साजिशों का सामना करना पड़ सकता है, अपमानित होना पड़ सकता है और अपने रुपए पैसे को भी व्यर्थ में बर्बाद होना पड़ सकता है, या आप व्यर्थ में खर्चा करेंगे और उसका फायदा आपको नहीं होगा। अर्थात पारिवारिक सुख सुविधा में कमी देखने को मिलेगी। आइए अब बात करें शिक्षा के सुख की, संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विश्लेषण किया जाता है और इस भाव के अधिपति हैं शुक्र, जो कि इस समय एक त्रिकोण के अधिपति होकर के केंद्र में विराजमान है और बुध के साथ में विराजमान है। ऐसी स्थिति में एक योग बनता है जिसे लक्ष्मी नारायण योग कहा जाता है। फाइनेंशियली सबसे ज़्यादा बेटरमेंट की स्थिति बोली जाती है और राशि से फिफ्थ हाउस तक, राशि से इलेवेंथ हाउस से लगा करके राशि से फिफ्थ हाउस तक शुक्र का ये गोचर हमेशा बेटर माना जाता है। बारह में से नौ राशियों में शुक्र का गोचर शुभ माना जाता है। तो जो ही शुक्र अपनी खुद की राशि में आएंगे, शुक्र आपकी राशि के मुख्य ग्रह हैं जिसको की प्लेनेट कहा जाता है, वो जब एक केंद्र के अधिपति होकर के त्रिकोण में आ जाएंगे, वो राजयोग की स्थिति पैदा होगी। तो ऐसी स्थिति में जो एजुकेशन में आपका पलड़ा भारी रहेगा, आप बहुत जल्दी किसी चीज़ को ग्रास्प करेंगे, आपकी नॉलेज बढ़ेगी, आपका हुनर और काबिलियत बढ़ेगी, तो साथ ही साथ आपका कॉन्फिडेंस भरपूर ढंग से आपको सपोर्ट करेगा। तो ऐसी स्थिति में 6 अप्रैल के बाद में जिनके भी एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं और राशि से सिक्स हाउस में मंगल ऑलरेडी विराजमान है। तो ऐसी स्थिति में आप कंपटीशन में, आप कोई भी इंटरव्यू में, कोई भी एग्ज़ाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, बहुत अच्छी सक्सेस हासिल करेंगे, ये पहले से निर्धारित है। तो ऐसी स्थिति में आप में से जो भी लोग मेडिकल सेक्टर में एजुकेशन ले रहे हैं या टेक्निकल सेक्टर में एजुकेशन ले रहे हैं, आपके लिए स्थितियां बहुत कंफर्टेबल है। जो लोग भी फैशन या animation, any type of designing, mass media, इस सेक्टर में एजुकेशन ले रहे हैं, उनके लिए भी स्थितियां बहुत बेटर है। स्पेशली वो लोग जो सॉफ्टवेयर में या आईटी सेक्टर के स्टूडेंट्स हैं, उनको यहाँ पर बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा, ग्रास्पिंग नॉलेज उनकी भरपूर ढंग से बढ़ेगी और आपको मौके बहुत मिलेंगे। तो ऐसी स्थिति में आप में से जो भी student mechanical engineering, chemical engineering, aviation, research field या पीएचडी जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं, स्पेस साइंस के स्टूडेंट हैं, आप लोगों के लिए यहाँ पर भरपूर सपोर्टिव स्थिति है या आपको मौके बहुत ज़बरदस्त मिलेंगे और आप बहुत शानदार परफॉर्म करेंगे। ये स्थितियाँ आपके लिए एजुकेशन के लिए, ग्रास्पिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त है, आपको इसका लाभ उठाना चाहिए। आप में से जो भी स्टूडेंट्स बाहर जाकर के पढ़ना चाहते हैं, अब्रॉड एजुकेशन के लिए ट्राई कर रहे हैं, कोई एग्जाम देना चाहते हैं, एंट्रेंस टेस्ट देना चाहते हैं, आइल्स का टेस्ट देना चाहते हैं, उनको भी अप्रैल माह में 6 अप्रैल के बाद में डेट चुननी चाहिए, सिलेक्शन करना चाहिए। स्थितियां आपके फेवर में ज़्यादा होंगी। सिर्फ ध्यान क्या रखना है, राशि से फोर्थ, राशि से एट्थ और राशि से ट्वेल्थ चंद्रमा नहीं हो, ये ध्यान रखना है। और उस डेट में भी अगर राशि से थर्ड चंद्रमा, राशि से सिक्स चंद्रमा, राशि से टेंथ या इलेवेंथ चंद्रमा उस दिन उस डेट को मिल जाए आपको अगर एंट्रेंस टेस्ट देना, तो वो टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होगा, अर्थात उसमें सिलेक्शन एक प्रकार से पक्का वाली बात आप मान सकते हैं।
आइए अब बात करें संतान सुख की। संतान सुख के लिए भी यही ग्रह स्थितियां, यही परिस्थितियां काम करेंगी। तो संतान सुख में स्थितियां आपके लिए बहुत सुखदायक है, अर्थात आपको नेगेटिविटी कम देखने को मिलेगी, संतान का साथ मिलेगा, संतान का सहयोग मिलेगा और स्पेशली जो संतान लड़कियां हैं वो आपको ज़्यादा सपोर्ट करेगी या आपकी बात को समझ पाएंगी, आपको वापस अच्छे ढंग से रेस्पॉन्ड मिल पाएगा। संतान की बेहतरी के लिए, संतान के इम्प्रूवमेंट के लिए या उनकी प्रोग्रेस के लिए आप जो भी मेहनत कर रहे हैं उसका भी आपको एक प्रकार से बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। तो आने वाले समय में 22 अप्रैल 2023 से जब बृहस्पति मेष राशि में आ जाएंगे, तब राशि से एट्थ हाउस में, राशि से टेंथ हाउस में और राशि से ट्वेल्थ हाउस में जब दृष्टिपात करेंगे, बृहस्पति अपने खुद की राशि को दृष्टिपात करेगा, तो वहां पर आपकी यात्राएं बहुत हो सकती है। और ये भी हो सकता है कि संतान जो बाहर रहती है, कोई और सिटी में रहती है, आप उनसे मिलने जा सकते हैं, या अब्रॉड में संतान रहती है तो आप वहाँ पर विजिट कर सकते हैं, या आपको एक्सपेंसेस ज़्यादा करने पड़ेंगे अपनी संतान पर। तो संतान के मामले में स्थितियां काफ़ी बेटरमेंट की स्थितियां, सुखदायक स्थितियां हैं। आपको बहुत अच्छा एप्रिसिएशन मिलेगा या आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि संतान अपने क्षेत्र में बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर रही है। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं की। राशि से सिक्स्थ हाउस से रोग भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। रोग भाव के अधिपति बुध हैं, जो कि इस समय सुख भाव में स्थित है, राहु के साथ में स्थित है, शुक्र के साथ में स्थित है। शनि की नीच दृष्टि बुध, शुक्र और राहु तीनों पर है। ऐसी स्थिति में 14 अप्रैल से जो ही सूर्य राहु के साथ में युति करेंगे तो यहाँ पर ग्रहण योग बन जाएगा। रोग भाव के अधिपति राहु के साथ में, जिसे जड़ दोष कहा जाता है, जड़ योग कहा जाता है, वो स्थिति है। तो ऐसी स्थिति में विशेषकर आप लोगों को, जो लोग भी हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हैं या जिन लोगों को चेस्ट इन्फेक्शन बार बार होता है, हार्ट पेशेंट जो लोग हैं या जो लोग बहुत ज़्यादा वृद्ध हैं, उन लोगों को यहाँ पर परेशानी आ सकती है। डाइजेशन सिस्टम से संबंधित परेशानी आ सकती है। जो डायबिटिक है उनको और ज़्यादा सेफ रहना पड़ेगा, अपना जो शुगर है वो कंट्रोल करना पड़ेगा, अन्यथा और ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ सकती है या भारी समस्याओं में आप घिर सकते हैं। आपको स्किन प्रॉब्लम या थ्रोट इन्फेक्शन और स्पेशली स्ट्रेंथ में कमी, नर्वस सिस्टम से संबंधित प्रॉब्लम या फिर पाँव का दर्द, मांसपेशियों में खिंचाव से होने वाला दर्द जो भी परेशान कर सकता है, उससे भी सावधान रहने की आवश्यकता है। सबसे ज़्यादा आपको जो डाइजेशन सिस्टम है उसको ध्यान रखना है और जो खाने पीने के शौकीन है उन लोगों को स्पेशली बहुत ज़्यादा केयर करने की आवश्यकता है। तो आइए अब बात करें आपके शत्रुओं की, आपके विरोधियों की। अप्रैल 2023 में सरकारी विरोध या कोई चालान हो सकता है, या कोई पेनल्टी लग सकती है, कोई न कोई नोटिस आपको मिल सकता है, या कोई ऑलरेडी कोई कोर्ट केस चल रहा है उसमें समस्याएं आ सकती है, या उसमें और कोई इंक्वायरी आ सकती है और आपके खिलाफ कोई कोई न कोई केस चल रहा है, विजिलेंस का कोई केस चल रहा है, भ्रष्टाचार का कोई केस चल रहा है, उसमें आपकी समस्याएं बढ़ सकती है। तो जो लोग भी मकर राशि के हैं, यदि ऐसी कोई सर्कमस्टांसेस चल रही है तो आपको सेफ रहना चाहिए और जो भी अपनी डेट है अपीयर होने की, उससे पहले वकील से ज़रूर मिलना चाहिए। और उस समय यदि नेगेटिव चंद्रमा है, फोर्थ चंद्रमा, एट चंद्रमा है, ट्वेल्थ चंद्रमा है, तो नेक्स्ट डेट लेने के बारे में सोचना चाहिए। सब मिला करके मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप यदि ऐसी किसी कंडीशन में है तो सेफ रहें और ऐसी कोई कंडीशन नहीं आ पाए उसके लिए भी अपने आप को प्रिपेयर रहें, क्योंकि अल्टीमेटली लालच का जो फल है वो बहुत बुरे ढंग से ही मिलता है। तो वहाँ पर अपने आप को सेफ साइड में ले जाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो कोई भी दुर्भावना या दुराचार या कोई भी नेगेटिविटी है उसको जितनी जल्दी अपने से अलग करेंगे वो बेटर है। आइए अब बात करें आपके गृहस्थ सुख के बारे में, दाम्पत्य सुख के बारे में। राशि से सप्तम भाव से इसका विचार किया जाता है। सप्तम भाव के अधिपति हैं चंद्रमा और सप्तम भाव पर बृहस्पति की दृष्टि है। सप्तम भाव पर बृहस्पति की जो दृष्टि पड़ रही है वो उच्च राशि पर दृष्टि है, अर्थात सबसे ज़्यादा सुखद स्थिति है। इस सिचुएशन को ही जो योग कहा जाता है, गजकेसरी योग कहा जाता है, क्योंकि चंद्रमा और बृहस्पति का जब भी संबंध होता है इस योग का नाम ही गजकेसरी योग है। सप्तम भाव का कारक बृहस्पति माना गया है, या ये बोल सकते हैं गृहस्थ सुख, संतान सुख, मेंटल स्ट्रेंथ, फाइनेंस और धर्म, ये सारी स्थितियों का वर्चस्व या इसका स्वामी, इसका कंट्रोलर बृहस्पति है। हमारी लाइफ को सबसे ज़्यादा कंट्रोल बृहस्पति करता है। तो बृहस्पति की दृष्टि में अमृत होता है। बृहस्पति की दृष्टि जब तक है, जब तक तो स्थितियाँ बहुत सुखद है। तो ऐसी स्थिति में शुक्र भी शुभ है, जो कि भोग सुख का कारक माना गया है। 6 अप्रैल को शुक्र अपनी खुद की राशि में आ जाएंगे तो और ज़्यादा बेटरमेंट वाली स्थिति आ जाएगी। तो अप्रैल 2023 में आपके दाम्पत्य सुख की स्थितियाँ बहुत सुखद है। आप दोनों के बीच में एक प्रकार का जिसको ट्यूनिंग है वो बहुत अच्छी बढ़ेगी, सामंजस्य बहुत अच्छा विकसित होगा, इम्प्रूवमेंट बहुत अच्छे ढंग से आपको दिखाई देगा। या ये बोल सकते हैं जो कुछ भी आप सोचेंगे वैसा एनवायरनमेंट, वैसा सुख आपको मिलने के योग है, सपने पूरे हो सकते हैं। यदि आप आउटिंग के बारे में विचार कर रहे हैं तो वो प्लान कर सकते हैं और हो सकता है आपको अप्रैल 2023 में अपने किसी फैमिली मेम्बर के शादी समारोह में जाने का मौका मिले, वो भी सुखद स्थितियां आपको देखने को मिलेंगी। तो पारिवारिक सुख, दाम्पत्य सुख की स्थितियां आपके लिए बहुत सुखद है, संतोषप्रद है। संतोषप्रद का मतलब है कि जो भी आपने इमोशंस सोचे होंगे वो इमोशंस फुलफिल होंगे। जिन लोगों का नया नया विवाह हुआ है उनके लिए स्थितियां बहुत सुखद है।
और साथ ही साथ जिन लोगों के विवाह की बातें चल रही है तो आपको सीरियसली अब एफर्ट ज़्यादा बेटर करने चाहिए और जो भी मीटिंग करनी है वो बहुत जल्दी उस चीज़ को कंप्लीट करिए और फाइनल करिए, क्योंकि 22 अप्रैल को बृहस्पति बदल जाएगा। तो जो सुखद स्थितियां हैं जहां पर कि आप सगाई फिक्स कर सकते हैं, आप शगुन ले सकते हैं, वो चीज़ें फिर आपकी खटाई में पड़ जाएगी या हालात पेंडिंग वाली स्थिति में आ जाएंगे, तो वो स्थिति मई 2024 तक आपकी लटक सकती है। इसलिए जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी फैसला कीजिए और मीटिंग्स कीजिए, जो कुछ भी कंफ्यूजन है उसको मिटाइए, क्योंकि समय आपके पास में सीमित है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनके जीवन में गहरी फ्रेंडशिप चल रही है या वो लोग प्रेम प्रसंगों में कोई रिलेशनशिप में, उसके लिए राशि से फिफ्थ हाउस से विचार किया जाता है, सेवन्थ हाउस सपोर्ट करता है और शुक्र सपोर्ट करता है। तो राशि से फिफ्थ हाउस और शुक्र तो दोनों एक ही चीज़ है। तो 6 अप्रैल 2023 से स्थितियां आपके लिए बहुत पॉजिटिव होने वाली है और बृहस्पति के सप्तम भाव पर दृष्टि ये भी आपको सपोर्ट करेगी। तो यहाँ पर आपके रिलेशनशिप में, फ्रेंडशिप में 100% पॉजिटिव स्थिति है, तो आपके इमोशंस यहाँ पर बेटर बनेंगे, एक दूसरे का साथ बहुत अच्छे ढंग से मिलेगा और एक दूसरे के बारे में बहुत पॉजिटिव सोचेंगे और एक दूसरे को भली प्रकार सपोर्ट करेंगे। और जो लोग सिंगल है उनके लिए भी यहाँ पर बहुत अच्छी स्थिति बनेगी। तो यहाँ पर आपकी फ्रेंडशिप के बारे में, आपके रिलेशनशिप के बारे में आप पॉजिटिव सुन सकते हैं, पॉजिटिव सोच सकते हैं, पॉजिटिव एटीट्यूड प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन हर हालत में फिर भी शनि की साढ़े साती चल रही है, इसलिए खुद पर कंट्रोल रखना ही चाहिए। बाकी फ्रेंडशिप के मामले में आपकी फ्रेंडशिप बहुत सुखद आपको एहसास कराएगी या आपको मेंटली बहुत ज़्यादा आपको खुश रखेगी। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, बिजनेस या कैरियर की। राशि से दसम भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है और दसम भाव के अधिपति हैं शुक्र, जो कि आपकी राशि के मुख्य ग्रह हैं या की प्लेनेट है। 6 अप्रैल 2023 को शुक्र स्वराशि में चले जाएंगे, वृषभ राशि में चले जाएंगे। स्थितियां बहुत ज़्यादा बेटर हो जाएगी। एक केंद्र और त्रिकोण के स्वामी स्वराशि में होने का मतलब ही बहुत ज़्यादा आपको संतुष्टि मिलनी है या आपको सुख के एहसास मिलना है, उन्नति प्रगति की स्थिति मिलनी है। और जब दसम भाव की बात करें तो आपका कैरियर, आपका कामकाज आपको बहुत ज़्यादा पे करेगा, आपको बहुत संतुष्टि मिलेगी। तो जो लोग जॉब में हैं उनके लिए संतुष्टि का अर्थ है बहुत अच्छा इंक्रीमेंट मिलना या आपको बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ मिलना, बहुत अच्छी पोस्ट मिलना। या जो लोग बेरोजगार हैं उनके लिए भी अप्रैल 2023 कुछ न कुछ फायदे का है, कुछ न कुछ लाभ का है। 22 अप्रैल 2023 से स्थितियां और ज़्यादा बेटर होने वाली है, अर्थात आपको जॉब मिलने के या कोई न कोई कामकाज होने के योग है। तो जो लोग जॉब चेंज करना चाहते हैं उन लोगों के लिए स्थितियां ऑलरेडी अच्छी है, वो मैंने स्टार्टिंग में ही बोला है। लेकिन जो लोग जॉब चेंज नहीं करना चाहते हैं, जिन लोगों का नया नया जॉब लगा है, उन लोगों के लिए भी यहाँ पर बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा, कंफर्टेबल सिचुएशन मिलेगी।
और जो लोग प्रोफेशनल्स हैं वो एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट में अपना हाथ आजमाएंगे या एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व होंगे और साथ साथ में सफलता भी पाएंगे। और इस सेक्टर में जो लोग आईटी प्रोफेशनल्स हैं या टेलीकॉम प्रोफेशनल्स हैं, फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स हैं, आप लोगों के लिए स्थितियां बहुत बेटर है। जो लोग भी बहुत अच्छे कैमरामैन हैं, जो लोग जो एनिमेशन के आर्टिस्ट हैं, या वो लोग जो फिल्म लाइन में हैं, चाहे अच्छे कोरियोग्राफर हो सकते हैं, अच्छे डांसर्स हो सकते हैं, आप में से जो भी टीवी लाइन में है या फिर आप में से जो लोग भी फिल्म लाइन में हैं, आप अच्छे प्रोफेशनल्स हैं या अच्छे कोई न कोई टेक्नीशियंस हैं, आपका पलड़ा यहाँ पे भारी है, आपकी बहुत पूछ होने वाली है, अर्थात आपका जो परफॉर्मेंस है बहुत शानदार होने वाली है और आपकी वैल्यू यहाँ पर बहुत बढ़ने वाली है। पूछ का मतलब है ये है कि आपकी इंक्वायरी बहुत ज़्यादा होगी, आपको कामकाज बहुत ज़्यादा होगा, आपको बहुत ज़्यादा मीटिंग्स में भाग लेना पड़ेगा और हो सकता है बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करनी पड़े। 22 अप्रैल 2023 से बृहस्पति की दृष्टि भी राशि से दसम भाव पर होगी, तो ऐसी स्थिति में फाइनेंशियल इंप्रूवमेंट, साथ ही साथ जो लोग एजुकेशन सेक्टर में काम करते हैं उन लोगों की बात कर सकते हैं, वो स्थितियां बहुत सुखद है। तो यहाँ पर बिजनेस की अगर बात की जाए तो सबसे पहले जो लोग भी फैशन एंड कॉस्मेटिक का कामकाज करते हैं, और यूँ भी अप्रैल में सबसे ज़्यादा शादियाँ होने वाली, मुहूर्त होने वाले हैं, तो ऐसी स्थिति में जो लोग भी फैशन कॉस्मेटिक है या जो ब्यूटी पार्लर से संबंधित कामकाज करते हैं, इवेंट एंटरटेनमेंट का कामकाज करते हैं, ऑर्नामेंट्स का काम करते हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी से संबंधित लोग हैं, या वो लोग जो टेंट हाउस का काम करते हैं, फ्लावर डेकोरेशन का काम करते हैं, डीजे का काम करते हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा कामकाज के अवसर हैं, बहुत ज़्यादा व्यस्तता रहेगी और बहुत ज़्यादा कामकाज का वॉल्यूम फैलेगा और वॉल्यूम जब होगा तो कमाई का मौका मिलेगा। वो स्थितियाँ आपके लिए बहुत सुखद है। एंटीक और हैंडीक्राफ्ट और साथ ही साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करने वाले लोग भी बहुत व्यस्त रहेंगे, बहुत अच्छा वॉल्यूम देखेंगे। या जो कोई एग्जीबिशन होने वाली है उस एग्जीबिशन में अप्रैल में आपको बहुत अच्छे ऑर्डर मिल सकते हैं। आपकी इंक्वायरी से आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि बहुत बड़े वॉल्यूम में आपके लोगों से संपर्क हुआ है। जो लोग आईटी प्रोफेशनल्स हैं, आईटी सेक्टर में काम करते हैं, एमएनसी में काम करते हैं, एब्रॉड से संबंधित सर्विसेज में काम करते हैं, फॉरेन करेंसी में काम करते हैं, आपके लिए भी यहाँ पर अपार संभावनाएं बनी हुई है कामकाज में एक्सपेंशन की, बहुत बड़े वॉल्यूम में काम करने का और संतुष्टि की। तो साथ ही साथ जो लोग स्टैंड अप आर्टिस्ट हैं, एंकर हैं या पत्रकार बंधु हैं, आप कागज़ का, कपड़े का, प्रिंटिंग का, टेक्सटाइल का कामकाज करते हैं या मोबाइल फ़ोन और एसेसरीज़ का काम करते हैं, सब्जी का, फल का काम करते हैं, या आप बहुत छोटे लेवल पर ही रेडी लगा करके कामकाज करते हैं, तब भी आपके लिए यहाँ पर बहुत बेटर स्थिति होने वाली है।
सबसे बड़ी बात कि जो लोग फाइनेंस का काम करते हैं, फाइनेंशियल ब्रोकरेज, गिरवी का काम करते हैं, बैंकिंग सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं, करेंसी से जुड़े हुए लोग हैं, वो 22 अप्रैल के बाद में बहुत अच्छे वॉल्यूम में कामकाज देखेंगे। और अगर आपका कोई कामकाज अटका हुआ है तो वो 22 अप्रैल के बाद में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगा। जो लोग एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं उनके लिए, जो लोग पूजा पाठ, वास्तु या ज्योतिष से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी 22 अप्रैल से अच्छा समय आने वाला है। आपका कामकाज बढ़ेगा, लोग आपसे संतुष्ट होंगे, आपकी प्रोफेशनल सर्विसेज को सराहा जाएगा और सबसे बड़ी चीज़ कि आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होने लगेगी। बेकरी, कन्फेक्शनरी, यूटेंसिल से संबंधित मिठाई के व्यापारी या जो कैटरिंग का काम करते हैं वो तो ज़बरदस्त वॉल्यूम में कामकाज देखेंगे ही। तो सब मिला करके आपके प्रोफेशन में, आपके कैरियर में यहाँ पर स्थितियाँ बहुत सुखद है। आपको जम करके कामकाज करना है क्योंकि कामकाज से ही आपका नेम फेम बढ़ने वाला है। आइए अब बात करें मासिक राशिफल अप्रैल 2023 के उपायों के बारे में। शनि की साढ़े का लास्ट फेज आपको चल रहा है। 29 मार्च 2025 तक शनि की साढ़े आपको रहेगी। वहां तक आपको शनि के उपाय, दान, जाप ये सब करने ही पड़ेंगे। तो एक प्रकार से नियम बना लीजिए नित्य शनि स्तोत्र का पाठ करना का। दशरथ रचित शनि स्तोत्र सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है और साथ ही साथ शनि की पत्नियों के नाम का एक छोटा सा जो मंत्र है वो आप जाप कर सकते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। आप हर शनिवार को काले रंग की वस्तुओं का दान दें। जो अपंग लोग हैं या कोढ़ी लोग हैं, उन्हें ज़रूरतमंद जो लोग हैं उन लोगों को उनकी ज़रूरत की वस्तुएं दान दें या उनको प्रोवाइड कराएं। आपके आसपास वृद्धाश्रम हो सकते हैं, एपिलेप्सी का कोई हॉस्पिटल हो सकता है और या फिर अनाथ आश्रम हो सकता है। उनको जो ज़रूरत की वस्तुएं हैं वो आप सैटरडे को प्रोवाइड करा सकते हैं, चाहे अनाज करा सकते हैं, चाहे सब्जी करा सकते हैं, चाहे और कोई उनके पहनने के कपड़े वपड़े, वो सब चीज़ आप अवेलेबल करा सकते हैं। ये भी शनि का दान ही कहा जाता है। अपने आसपास आप कोई पीपल का पेड़ या वटवृक्ष का पौधा लगाएं और उसकी देखभाल करें, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलने वाली है। और हर सैटरडे को सूर्यास्त से पहले आप पीपल के पेड़ के नीचे जहाँ तक संभव हो तेल का दीपक जलाएं और थोड़ी देर ही सही, आप 2-4 मिनट ही सही, आप वहाँ पर बैठ करके, खड़े रह करके शनि मंत्र का जाप करें। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखद रहेगा। अप्रैल 2023 में सबसे ज़्यादा वीक स्थिति है वो है फोर्थ हाउस की, अर्थात भूमि भवन वाहन की या पारिवारिक सुख की। तो उसके लिए आप चाहें तो भूमि भवन वाहन सुख कलश का प्रयोग कर सकते हैं और ठीक आप चाहें तो अपने पारिवारिक सुख के लिए शनि से संबंधित जो मैंने उपाय बताए वो तो आप कर ही सकते हैं। और अपनी राशि का जो की प्लेनेट है वो है शुक्र, उससे संबंधित 10 महाविद्या कवच और अष्टलक्ष्मी कवच ये आप धारण कर सकते हैं। ये आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा हर क्षेत्र में, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो भाग्य हो, चाहे परिवार का सुख हो, धन संपत्ति हो या एजुकेशन हो या दाम्पत्य सुख हो।
आइए अब बात करें रत्नों की। मैं हमेशा हर एपिसोड में रत्नों की बात करता हूं क्योंकि वो आप खुद पहन करके उसका इम्पैक्ट देख सकते हैं। बाकी सारी चीज़ों का इम्पैक्ट आपको बहुत धीरे धीरे पता चलता है, लेकिन रत्न एक ऐसी चीज़ है जिसका इम्पैक्ट आपको खुद को पता चलता है। तो ऐसी स्थिति में रत्न उपयोगी है क्योंकि सैकड़ों वर्षों से राजा महाराजाओं के समय काल से लगा करके आज के युग तक धनवान लोग तक रत्न धारण करते हैं। रत्न बहुत महंगे होते हैं तो रत्न नहीं पहन सकते तो उपरत्न तो पहन करके एक्सपेरिमेंट कर ही सकते हैं। और एक्सपेरिमेंट हमेशा करते रहना चाहिए क्योंकि एक्सपेरिमेंट में बहुत कम पैसा लगता है और बहुत कम रिस्क होती है। तो ऐसी स्थिति में आप अपनी राशि के जो तीन त्रिकोण हैं, आपके शरीर का सुख, आपके कैरियर का सुख और भाग्य का सुख के लिए हीरा, पन्ना, नीलम, रत्न या उसके उपरत्न धारण करना ही भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहलाता है। आप में से जो लोग अपनी राशि के लक्ष्मी योगों को, धन योगों को बलवान करना चाहते हैं, उसका फायदा उठाना चाहते हैं, तो आपको मकर राशि का लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट धारण करना चाहिए। इसमें एक साथ में चार रत्न जड़ित होते हैं, उपरत्न, आपको उसका लाभ उठाना चाहिए फाइनेंशियल नीड के रूप में। तो भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट या लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट के बारे में अधिक जानकारी चाहिए, कोई भी जिज्ञासा है, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित कर सकते हैं और आप चाहें तो घर बैठे मंगवा भी सकते हैं। ये राशिफल आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में भी इस राशिफल को और सटीकता से जान सकते हैं, क्योंकि जन्म कुंडली आपकी अपनी है, उसमें जो योग है या दुर्योग है, जो दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा चल रही है, उसका इम्पैक्ट आपको ही मिल रहा है और ये जो राशिफल है उसमें कुछ अच्छा या कुछ बुरा आपको बतलाएगा। और यूँ भी जब जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन करना हो, तो अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाना चाहिए। जब भी आपको जिज्ञासा हो जन्म कुंडली विश्लेषण की, चाहे फेस टू फेस मिल करके और या फिर कोई भी कंट्री में रहते हो, आप घर बैठे अपने कन्वीनियंट टाइम पर अपनी कुंडली के बारे में बातचीत कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। उसके लिए अपॉइंटमेंट फिक्स करना पड़ेगा। इस स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर समय का ध्यान रखना। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है सुबह दस बजे से शाम को छः बजे तक आप फ़ोन करेंगे तो स्टाफ फ़ोन उठाने के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। अन्यथा व्हाट्सअप नंबर जो दिए हुए हैं उस पर आप मैसेज छोड़ सकते हैं, आपको वापस जो ही स्टाफ अवेलेबल होगा रिप्लाई मिलेगा और आपकी बातचीत हो पाएगी। अगर आप फेस टू फेस मिलना चाहते हैं तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में ही आपको एक शेड्यूल देखने को मिलेगा। यदि वो शेड्यूल के आसपास शहर में आप रहते हैं तो वहाँ पर आकर के आप मिल सकते हैं। मैं हमेशा कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे छोटे बच्चों का और घर की महिलाओं का बहुत ज़्यादा ख्याल करें और अपने बुजुर्गों का बहुत बहुत सम्मान करें। वो आपके जीवन की सबसे बड़ी पूंजी है, कैपिटल है। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करें। धन्यवाद।